कि यह पंद्रा दिन मेरे लिए नर्क से कम नहीं थे तुझे क्या लगता है कि कन्ना की नजरों से बचना इतना असान है कन्ना तेरे साथ बात करने का यह सही समय नहीं मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फसके हूँ प्लीज जाने दे मुझे अबे तुझे क्या लगता है कि मैं तरी कहानी में फस जाओंगा इन हाथों कि रेखाओं से लेकर शरीर के हर एक नस में दिमाग में टार्गेट फिक्स किया है अब तु मरने वाला है और मैं तुझे मारने वाला हूँ अब आज के दिन जब मैं तुझे इन हाथों से मारूँगा तब मेरी बेटी की आत्मा को शांती मिलेगी मर, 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 तुम्हें मेरी बेटी को मारा, मर, मर, छोड़ो इसे सिर्फ इसके लिए ना गराज देकर तुने वापस ले लिया मेरी बेटी को इसके लिए मारा अब तु देख मैं क्या करता हूँ मैं इसे तेरी आखों के सामने मारूँगा किस अत्तमा ये पलवका करता है किस और मुझे पता भी नहीं कि तेरी बेटी कैसी दिखती है क्या बोला तू मेरी बेटी को नहीं जानता बिना जाने उसे लाइबरेरी से लेकर गया था ए कन्ना थोड़ा सही दिमाग रख कर सोच जब वो बेहोश हुई थी मैंने उसकी मदद की थी तुम लोग मानो या ना मानो लेकिन यही सच है तेरी कहानी तो सूपर हिट है लेकिन तू पूरी तरह से फ्लॉप है पढ़ो पढ़ो तब तक पढ़ो जब तक आप उससे प्रोचसाना ना ले लो कहानी ऐसी हो जो कभी खतम ना हो और ना ही उसकी कोई शुरुआत हो ये एक शांती प्रदान करने वाली मनोरंजब बढ़ाई है जिन्दगी के आखरी बढ़ाओ के बारे में एक मिटने वाला अंत जो कभी खतम नहीं होता और समझने वाले का ही अंत हो जाता है आखिर क्या है उस किताब में उस किताब को पढ़ने के बाद इंदु मरी क्या लाइबरेरी में ये सब हो क्या रहा है बगासुर एक राक्षस था ऐसा पुराणों में लिखा है पर इस धर्ती का बगासुर है कॉर्पोरेटर कन्ना जिसकी ये कहानी है कॉर्पोरेटर सिर्फ इसका डिजगनेशन नहीं है इनीशियल है कन्ना बहुत ताकतवर है और अपनी ताकत को वो मासुमों के सामने दिखाता है इसकी दिन्चर्या है अपने गुंडों के साथ जमीनों पर कबजा करना और फिर उन जमीनों को लोकल पॉलिटीशियन्स के साथ डेवलप करना और उनसे पैसा कमाना चल सुना पक्षियों के आवाज वादियों में गुंचती है जब हम बाद में गूंचते हैं आ इट्य में प्पा आला आ अच्छा गाना हुआ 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 वोल्ट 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 क्यों बेर काम करने की बजाए फोन में लगा पड़ा है बीएफ देख रहा हूं क्या बुला बॉलिवुड फिल्म अबेर याद कर तु कर किया रहा था एक तो तुझे तीन बार आवाज दी लेकिन तुझे तरह हाथ से फोन छूटता ही नहीं हुआ हुआ है यह क्या हुआ था गटिया पेट्रोल टैंक यह वो करके मुझे कुछ करने नहीं दे रहा है प्लीज कुछ कीजिए ना बॉस फ्लीज खोल के दो ना बॉस ठीक है तुचला के मैं आता हूं हां उल्लुक के बट्टे मैं यहां बैटकर यह सारे पार्ट्स निकाल रहा हूं और तुए की बॉलिवड फिल्म देखने में लगा हूँ है सुरी बॉस मैं अपना काम ही भूल गया चलबासुआ अभी जाकर सिगरेट ले के आ मेरे लिए बॉस सिगरेट के पैसे दोगे या फिर मैं ठीक ठीक समझ गया समझ गया मैं लेके आता हूं आता हूं कि आप बॉस हुम कर दो कहा हो तो मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं कर दो मैं लें झाल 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 अंकल यहां से किसे जीप को जाते हुए देखा यहां से कोई जीप जाते हुए देखे देखा नहीं देखा चौन अगूँ अीसाओ कि यह किस लिए पी रहे भाई तो एक्जाम में सक्सेस्फुली पास हो जाएगा तो पुलिस ऑफीसर बन जाएगा ना इसलिए पी रहा हूं अब इतने जल्दी क्या है तुछा आपे तक चीर्स भी नहीं किया हम लोगों ने यह सिर्फ एक ट्रायल था बॉस फ्रेश बॉटल निकाल कर चैस कर दूंगा यह तू मुर्गे के बदले पकोड़े क्यू लेकर आगया आज शेनिवार ना बॉस अच्छा मतला तू मंगलवार को नहीं पीएगा तो पकोड़ा तो काफी अच्छा है मुझे बहुत पसंद आया थैंक यू शिवा भाई थैंक इतना टाइम बाकी है बस एक महिना और अच्छा शिवा भाई इस खुशी में तुम मुझसे वादा करो क्या बोल्ट शिवा भाई इस खुशी में तुम के स्टेशन की सारी गाड़ियां हम सही रिपैर करवाना अच्छा ताकि तू उन सब को बेच कर पैसे बना सकता ना य भवाई यहां से हमारे बंदे को जाते हुए देखा क्या इतनी रात को भी कोई किसी कि करता है गया उसे मारना आए गया नहीं बैब वह में उसे मारने के लिए फोस कर रहा है और हम बस उसे सपोर्ट करने के लिए जा रहे हैं प्रोब्लम है तेरी तो तुम लोग ऐसा जोच रहे होंगे यह प्यक्कड तुम्हारी क्या मदद करेगा कोई बात नहीं चल बोल मैं मदद करूंगा तुम्हारी चलो कुछ नहीं भाई लव में थुड़ा सा क्लैश है इसकी चार साल की लव स्टोरी को सारे घरवालों ने मान लिया है लेकिन दो दिन से लड़के से बात नहीं करें इस्टे थोड़ा सा नाराज है तुझे मेरे प्रोब्लम पर हसी आ रही है चोटे दो दिन की जुदाई की बात कर रहा है अब इसमें तो मैं 200 बाहर मर गया होता समझा क्या हुआ शीवा कि जोगिन पी नहीं किया कर गा कर दा को जो बंदाया थाना उसने खुद को फास ही लगा लिया है हा रह बात कर रहा है अब चल चल युदो को唱 करते कि कुल्णी से तो इसके भागे नहीं देँ इस लिए इनें के प्राद कर मेरे शादी अरे बोल्ट है बॉस्त अंदर ज़रा दो कुर्सिया लगाना अच्छा सुन कार में जो है वो अंदर आएंगे या फिर बाहर बैटेंगे ज़रा पुछ किया है कि कार में बैठोगे अंदर आओगे ऐसा बॉस्त पूछ रहे कौन है तू बोल्ट भाई का असिस्टेंट है वोसे तेरे अलावा और कोई नहीं मिला इस गैरेज का ख्याल रखने वाला मैं ही हूँ तो यह मैसूर पहलस है और यह है उसका असिस्टेंट तू क्या देख रहा है चल निकल निकल ना है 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 तुम्हारी शकल कैसी दिख रही है पता है जरा अपने आपको आइने में देखो क्या पापा मैं कैसा दिखता हूँ यह देखने के लिए आप इतनी दूर आगे उससे अच्छा है कि सिधे पॉइंट पर आईए ना कि क्यों आयो अपने पापा से को इस तरह से बात करता है क्या तुम अपना घर ऐसे कैसे छोड़ सकते हो हम सब के बगिर कैसे रहोगी बता रुक चाओ मा आपने अपनी इजट पहले ही गवादी है सबसे कीमती चीज़ को कैसे छोड़ दिया बे सोरी बाए मैं नहीं जानता कैसे करोगे लेकिन शाम तक मुझे ओरिजिनल लॉक्युमेंट्स चाहिए हैं ठीके बाए सुन बेटे राजा हरिश्चंद्र कृष्ण प्रसाद तुस्से जगरने के लिए नहीं आये हैं दो साल हो गए हमें छोड़ कर गये हुए इतने दिनों में तुने एक बार भी हमारे बारे में नहीं सोचा जो लड़की तुझे छोड़कर चली गई उसके पीछ किर में मैं तो किसी का भी नहीं देखिए है ना उसके बावजुद भी उसकी यादों की सहारे में खुश हो आप लोग भी खुश रहिएगा अब जाइए यह से अच्छी बात है अब मेरा भी फैसला सुन लो मैं अब और नहीं रुख सकता तुम्हारा एक महिने तक मैं इं कि माले जला जाओंगा अच्छा सुचा वे जाओंगा अच्छा सुचा वे कि बॉके राज़ कि क्रों दिवू दर्स आपना कम और काम चाहिक अंधर अनंकी भूंद के लि Nancy आप गिए सुनाए लेकिन मेरे समझ में नीया इंपोल्ड देग यह काम का टाइम चलरहा है बोलने में समय बरबाद मत कर समझ गया ना अब जा जाके कस्टमर्स को संभाल दिखाई नहीं दे रहा गया देख वहां पर वह आदमी खड़ाए जा क्या बें इंदिस्दार करने पर मर जाएगा सीरेज डिसकेशन हो रहा था ना बोलो क्या है हवा और पाने क्या हवा और पाने हम हवा नहीं बरते समझें तो का जाओ पार्क में पार्क में जा हवा भरने बोल रहा है हवा पार्क में राजा तुम्हारे मम्मी पापा थे क्या क्या वह तुम्हारे मम्मी पापा थे एक बार भी नहीं बता है यह बोल्ट तो चुपकर वैसे क्या बोला वहाँ पर पहाड जो है तो वहाँ बैठके आराम से समय बिताएंगे ठंडी जगे पर समय बिताना अच्छा होता है राजा यह मजाग की बात नहीं है अच्छा चल लाइबरी जा रहा है ना तो तु गरेज पर दियांदे यह काम कर हाँ हाँ ठीक है राजा तो यहां बैठकर पड़ाओं मैं उपर जाकर देखता हूं कि कोई नया कलेक्शन आया है क्या ठीक है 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 कि कि मैं यहां पर था यह बात तो तुम्हें पता थी उस रगुपती के साथ तुम्हारे क्या रिष्टा है नहीं जानना मुझे मैं यहां सिर्फ तुम्हारी लाइबरेरी खाली करवाने आया हूं जैसा कि मैंने कहा था मार्केट से 90 परसंट पैसा कम दे रहा हूं तुम्हें कर दिएसा करेंदें कि तुम्हें यहेरी मैं अबे तू है कौन हूँ मैं कल ब्रिज पर आराम से बैठा हुआ था और अपने बीते लम्हों को सुकून से याद कर रहा था तो तूने बीच में आके मुझे डिस्टप किया यही यही हाथ था ना तेरा यही हाथ था ना तेरी यही आताना यही आताना यह कौन सा तरीका है भी आखिर मेरी फिलिंग्स पर तुमनों क्यों रियाट कर रहे हो कि अगर तुम आखे बंद करके पेपर पर साइन कर दोगे तो मैं तुम्हें जिन्दा छोड़ दूंगा अगर नहीं किया तो एक दूसरा ओप्शन भी है क्यों बे क्या सोच रहा है कि कन्ना गौर्ड तुझे कोट का नोटिस कियों दे रहा है क्योंकि मेरे पास हमेशा दो आप्शन्स रहते हैं पहला पैसा देना दूसरा मार देना अरे बॉड़ी तक नहीं मिलती है तुम जिन्दा हो या फिर मारे गए सोसाइटी को पता नहीं चलता इसलिए तुम्हार लिए बहतर है उस पर साइन कर दो बस आप्शन चूज करवाने का समय नहीं है मेरे पास तुम्हारे पास एक दिन है मैक्जिमम त्री डेज मैं दुबारा आऊंगा तुम्हारे नए बिजनिस प्लान को इनाउगरेट करने ये पैसे रख लो और कोई पान पट्टी की दुगान खोलो या किराने की अच्छा रहेगा ओपनिंग पराकर तुम्हें पबलिसिटी दूँगा डाडी अरे तुम यह क्या कर रही है मेरा भी यही सवाल है आप यह क्या कर रहें अंकल से डिसकशन करने आया था अच्छा तो तुम यह अपनी पढ़ाई करने आया है यह बहुत बढ़िया अच्छे से पढ़ना बेटा यह प्रॉपर्टी कुछ दिनों में तुम्हारी हो जाएग एचर कर को अच्छा से में से आया कर दब दो… अचम यह कर र 얼마나 तुम अच्छों यह कर रं़े और खुम यह कर दो यह कर यह कर द भी हो जो अब तो यह me ऊचरा है हॉ ठे वह हू कर वालुम में तो यहा जब हूव कर दो यह है इनिया हु चिसकर भुम यह ? जुख वघए। वे बनी जो तां उम तर निज जो चल प्रोब फ़र पर प्रो जो अज को जो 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 चो जो इए प्रट अँ हुड आ आ आ आ ा हुड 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 आ क्या हुआ थोड़ा आराम से पी आराम से क्या बॉज लाइफ बोर हो गए रोज रोज के रूटीन से तो कैसी लाइफ चाहिए तुझे लाइफ में बॉज काम-कम हो पीना स्यादा हो क्या बोला काम-कम और पीना स्यादा पुरी अच्छी तुर्णी हैं मतलब अभी कुछ कम आपको कभी कुछ नहीं भूछा लेकिन आज जो हुआ उसे देखने के बाद मुझे आपके बारे में और जानना है अब तू भी नहीं तेरा यह नाटक में बहुत अच्छे से समझ लिए लगता है यह तेरा ही प्लान है बॉस मुझे सिर्फ आपके ममी और पापा इतना ही कि बार-बार याद करने के लिए कोई माइथालोजी की कहानी तो है नहीं यार मेरी जो दिल के नजदिक थे उन्होंने दिल तोड़कर खुछ से मुझे चुरा के पता नहीं कहां चले गए ऐसा दर दिया है ना जो गभी खदम ही नहीं हो पाता इसलिए ग्लास के शराब में मैं खुशियां डूनता हूं अब तुझ सुन तो रहा है ना बॉस अगर आपको जवाब नहीं देना तो मत दोना लेकिन ऐसे मुहावरों में मत बताओ वो कहना कि ऐसी बाते मेरी समझ में नहीं आती मतलब तुझे मेरी फीलिंग समझ में नहीं आई ना वो क्या था दिल औ थीग है ओगे बोलता हूं हिंदी में बोलना वाज हिंदी हिंदी ठीक है वो मेरे कॉलेज के दिन थे ग्राउंड फ्लोर पर एक लड़की थे और फर्स्ट फ्लोर पर मैं फर्स्ट टाइम इतने दिनों में मुझे किसे से प्यार हो गया था और तब ही मैं उसे ढूमने के लिए निकल पड़ा उसके सुन्दर आखे देखकर मैं वहीं पर रुख गया मेरी इच्छ थी कि वो मेरी ही क्लास में आये और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही उसी समय मैं तुरंत अपने क्लास के लिए भागा तब से मैं बस उसे खूरने लगा लेकिन उसने मुझे एक सेकंड के लिए भी नहीं दिखा था लेकिन मैं उससे प्यार तो बहुत करता था क्लास स्टार्ट हो रही थी और एंड हो रही थी लेकिन मेरा पूरा ध्यान बस उसी के ऊपर था एक दन कॉलेज ने स्टेज मिला अपना टाइलेंट पाफॉर्म करने के लिए तब उसने मुझे देखा लास बटन लीस्ट मुझे लगता है बहुत से लोगों को शराब की लट लग जाती है और यह लट बाद में आदत बन जाती है तो मैं चाहता हूं कि इसे रोका जाए कंट्रोल किया जाए इस्पेशली हमारे युद को इस खत्रे से बचना चाहिए अभी हम देख रहे हैं कि ये लड़के कैसे औरतों के साथ मिस बहेव करते हैं हाल ही में मैंने तीन चार ऐसे केसिस देखे हैं औरत को रिस्पेक्ट दिये बिना उससे बात करना और उससे भी बढ़कर उने मारना ये सारी हरकते करने वाले कोई अनपड नहीं है हमारे ही स्टूडेंट्स है इसलिए मैं ये सारी बाते कर ला हूँ देखिए इज़द दीजिए और इज़द लीजिए औरतों को हर तरीके से बचाईए मेरी बातों से अगर आपको ठेस पहुंची है तो मैं आप सब को सौर अगरी बोलता हूँ जाए है थैंक यू सारी उस देन मैंने स्टेज पर जो कुछ भी बूला था उससे वह इंप्रेस होगी थी और उसके अगले देन हाई हाई मुझे हाँ तुछे ही हाँ तुछे ही हाँ बोलो बोलो कल चा तुमने स्टेज पर खड़े होकर तुमने बहुत सही मुद्दा उठाया है हैट सौफ्ट यू मिस्टर राजा हारिश चंद्र कृष्न प्रसाद यह क्या तुम्हे मेरा नाम भी याद है अब भला कोई तुम्हारा नाम बोल सकता है रियाली अप्रीशेट यू हेलो मुझे तो जाने दो कैच यू लेटर कब अपमें हटी मैं तो उसका हमेशा पीछा करता था हम तोनों लवबट्स बन चुके थे मैं बस अपने प्यार के बारे में अपने उसे बताने ही वाला था लेकिन दुर्भाग यसे उसे दिन उसके घर से कमेसे जाया हूँ इंदू यू यू कें गो सौप दिसके अब चंडरायन टू इन 2 थाफजन आन्टी राउसर आप बात क्या है तुम्हारे घर से ओफिस में फोन आया था बीटी तुम्हारे बापा बहुत सीरियस है प्रगती होस्पिटल में एडमिट है और मिशन लेकर चली जाना क्या मैं राजा को अपने साथ ले जा सकती हूं प्लीज सर ओके इंदू राजा इसके साथ जाओ देखो टेंचन मतलो प्लीज पापा को कुछ नहीं होगा खुन देने के लिए होस्पिटल में स्टॉक भी नहीं है विच ग्रूप इंदू ए भी पॉसिटिव ओके रिलाक्स अरे शीवा अभी कहा है तू अच्छा अरजेंटली प्रगथि होस्पिटल में आ जाहां यह फास्ट नर्स डॉक्टर इन पेशेंट्स को तुम देखो तब तक मेराउंट पर जा कि आता हूं उस दिन से उनने मुझे अपने फैमिली परसन की तरह ट्रीट किया इंदो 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 मैंने कौन सी ड्रेस पहनी है बताओं इंदो खेल कियो रही हो तो हुँँ जाता है जाता है इंदो आपकाता है तीशेट और ड्रे बत्स्काइब और दो कर दूझे झाक पर अजनो आज मेरी दिल की बाते और मेरी फीलिंग्स मैंने तुम्हें बता दी है राजा मैंने तुम्हें ये भी कहा ता कि मैं तुम्हें गिफ्ट दूँगी मुझे अपनी गिफ्ट की तरह स्वीकार कर लो अगर मैंने धोका दिया तो तुम मुझे धोका दोगे कि मैं कभी सोच भी नहीं सकती राजा मुझे बस तुम्हें अपने मन की बात बतानी थी तुम्हारा भरोसा पाकर मुझे बहुत कुशी हुई दरसल यही बात मैं आज तुमसे कहने ही वाला था लव यू लॉट इंदू आकाउश और धर्ती एक हो जाए तो भी मुझे तुमसे कोई अलग नहीं कर सकता मैंने तुम्हें एक बात नहीं बताई है राजा कॉलिज में एक बालु नाम का लड़का है और वो मुझे जहां पी मिलता है वहां टॉर्चर करता है उसने मुझे परिशान कर रखा है तुम चिंता मत करो हिंदो कल से वो तुम्हें देखेगा भी नहीं है है मां बोलो आओ यहां ना मेरे साथ आओ कहां लिजा रहे हो अरे बैटो ना मां अरे बता तो व्यां यह नहीं बढ़ी रहना उट्टा मत पाप तो आपने मेरे लिए बिना कोई जजग के सब कुछ किया है तो अभी भी मैं यह चालता हूँ कि आप मेरी एक बात मानले पर बता तो सही, मेरी शादी पैपा, हा सानी की बाइश देव seemed to remain technique तुझे किसी से प्यार हुआ है इसलिए तुझे शादी की जल बड़ी है यह है ना नहीं बबाब सुक्रात माने चिना अधरे से एंक नुस्य पड़े क्वा दूबह गी द्याथ कि फिर मोम सच में disagreement की सा मुहरत देख कर लड़की की फैमिली से बात करेंगे ओके यह थैंक्यू बाबा थैंक्यू माँ थैंक्यू माँ यह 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 देख रही हो इसको अब तो शादी करनी पड़ेगी हाई राजा यह यह बालू नवस्ते नहीं थैंक्यू मैं नहीं पिता तु इंदू को जानता है उसमें जानना क्या है मैटर क्या है क्या मतलब क्या बूल रहा है तू उसके साथ अच्छे से बरताव करने का समझाना भैने वो तेरे इज़ट कर उसके मेरे समने आवाज उठाने की हिमत की तुने राजा राजा यह तुम क्या कर रहे हो हुआ है होड़ी देर के लिए यह गौगल पकड़ दस मिनिट दे मुझे थैंद कर। में अणने है यह तेरे बारे में सुनाया मैंने बच द्रभी चड़ीय है है हुआ है क्लास्रूम में टीचर की भी राइंग करता है क्या कर रहा हो लंट है और क्या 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 कमीन है तू भच गया क्योंकि मैंने केमपस बडल दिया नहीं तो स calculate कर तरी हड़ी तोड़ देता है तो राजा रुख जो उसके बाद क्या हुआ कुछ पता नहीं उसने मेरा फोन उठाना बंद कर दिया और कोई जवाब भी नहीं दिया उसके माने मेरे चहरे पर दरवाजा बंद कर दिया और कहा कि दुबारा यहां पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है एक्साम्स कंप्लीट करके एक्साइटमेंट में मैं उससे मिलने चला गया इंदू मुझे तुमसे बात करें आओ ना थोड़ी सी बात कर ले कुछ अरजन काम के वज़े से मैं फैमिली के साथ काओ जा रही हूं दो चार दिन में आ जाओंगी वेट करना हां आने के बात मिलती हूं इंदू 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 दो दिन से चार दिन और उसके बाद महिनों बीद गए और महिनों से साल बीद गए लेकिन इसका कोई पता नहीं अब बस इंतसार कर रहा हो कि उसके साथ क्या हुआ होगा बस मैं जानना चाहता था कि वो ठीक है कौन सुभर सुभर शूर कर रहा हैं है सई से लगा देखना वहां पर ओए तुम सब और यह क्या है दिखाए नहीं देता बोड अरे देखना नहीं है पढ़कर बताओ लिखा क्या है तो अगर पढ़ना लिखना आता ना तो गोलबोल कॉलेज में पॉर्फेसर होता क्या भे हमारे सामने होश्यारी दिखाता है जबान काड़ दूंगा कौन है तू पोल्ट पॉड़ी नेम डैजिक नेशन भाई का असिस्टंट इतनी हिम्मत मेरे गैरेज में आकर बोल्ट के गिरेबान में हाट डाल रहा है मैं अग्जीमम टू मिनिट्स होल्ड करके रख उसके बाद मैं नहीं रहूंगा और तुम लोग भी यहां पर जिन्दा नहीं रहोगे कुछ ज्यादा ही बोल रहा है तुसम्जा यहीं रुको यहीं रुको क्या कर रहे हो तुम लोग यहां पर क्या तुम वही है ना जिसके बारे में यह सभी लोग जादा ही बिल्डप दे रहें कि अधिक कल जो हुआ उसके बाद हमारी बॉस को तेरी बोड़ी चाहिए अब हम तो तुझे ढून रहे थे अब देख तेरी क्या हालत करतें अब तेरे को बहुत हुआ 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 है हम कॉर्पोरेटर कन्ना के बंदे है है हाँ हाँ मैं मारने लगता हूं तो मुझे फर्क नहीं पड़ता सामने कौन है मेरा कॉलर पकड़ता है अब देख झाल ते एंग लेंग लेंग हम जाई हो दो हुआ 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 हो जाई सग्यरा क्ट ये ए हो हात हुआ हुआ मुठए फिर्च जनう से भागा है तस राग कि साए बिने हैं कि उिर्म है तイ? कि पुछा जया? है अगर दुबारा यहां पर बिलॉंग्स टू ऐसा वैसा बोर्ड लगाओगे तो एक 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 बॉड़ी पार्ट्स निकाल कर रख दूंगा तुमने नाम नहीं लेकिन तुमने हमारे बॉस की बड़ी बेज़ती किये हैं ने आखरीक इंति शुरू कर लेना तू नहीं बचने आखरीका वला क्या बॉला दिस लाइंड बिलॉंग्स टू कर ना गॉड़ अब तेरी कि शबाश कि पहले तो तुमने लोगों के हाथ पैर तुड़े और उसके बाद खुद के हाथ पैर तुड़वा के आगे अब दिक्कत क्या है बे वो जादा ताकतवर है या हम कमजोर हैं तुमने कहा कि उसका कोई नहीं है और तुमने जाकर बोर्ड लगा दिया वो बुड़ा है या फेर ताकतवर है और वो कान है दूसरा वाला नहीं पहला वाला उसे मारा क्यों नहीं क्यों नहीं मारा उसे भाई वो एक जानवर है जानवर तो क्या हो गया तुम्हारा तलवार उसे काटने से माना कर रहा है या फेर तुम्हारे हाथ तुम्हें रोक रहे है भाई हमारे हाथ उठने से पहले उसके लोए के हाथ हम पे पड़ते हैं भाई उसने हमें मौका ही ने दिया वो बहुत तेज और ताकतवर है भाई अच्छा तो तुम्हें लगता है कि तुम उस पर सीधा अटाक नहीं कर सकते हैं क्यों भें गंजे अब मेरी बात ध्यान से सुन हुआ हुआ है डाड़ी हां मैंने आज खुद कविता लिखी है सुनेंगे क्या हां बिल्कुल बेटी तुम लोग भी सुनो ना हां चलने वाली हवा में बहुत मिट्टी है बहने वाले पानी में मचली है मेरे पापा के अंदर बहुत ताकत है कि साथ काम करने वालों में थोड़ा सा डर है मां के बनाए हुए खाने में क्या है बताओ अच्छा टेस्ट है हां नहीं तो गलत हो पेट भर जाए ऐसी सुगई है कि यह बताओ में तो जो पूने में प्नाफ बह Nein कि यह है लिए हुए है और झालो बताओ पर वबाठ काम सक्भ्स्राइब काम इम है झाल झाल कर दो कर दो तो पूसे जड़ लागा वाल कि बस कि अप लगती हों मुझे कुछ कहना है बोस हमारे पीट के पीछे पक्का कोई तो शड़ी अंत्र चल रहा है बॉस मुझे तो लगता है कि उस कॉर्पोरेटर के लोग हम पर नजर रखे हैं आज दोपेर में उनको हमारे गैरेज के यहां से मैंने दो लोगों को जाते हुए देखा और क्या विश्वास कीजिए मैं सज बोल रहा हूं मेरी बातों का यकिन कीजिए अभी भी मैंने उनमें से एक को देखा तू जाना पीने का बंदोबस कर अब जा अब कैसे यकिन दिलाओं यही सही समय है हमें उसे मार देना चाहिए रुकरे उसे एक ही भटके में मारना होगा वरना हम ही पहले मारे जाहेंगे समझे ना जब उसे मारने का सही मौका मिलेगा ना तब ही हम उसे खतम कर डालेंगे ओके-ओके सूपर एक बात बता तुझे जान से इतना प्यार क्यों है एक ना एक दिन तो मरेंगे इना यह सच है बॉस लेकिन मैं अपनी लाइफ एंजॉय करना चाहता हूं बच्पन से ही मुश्किल में बड़ा हुआ हूँ बॉस यह सब बाते छोड़ो आप से मिलने के ब यह मैंने कभी नहीं सोचा था आप मेरे लिए सब कुछ हो बॉस आपका मिलना मेरा नसीब है बॉस नसीब है अरे बोल तू इतना इमोशनल की हो रहा है कूल बॉस आपके बारे में जानने के बाद मैं सच में आपका फ्यान हो गया आप मुझे आपका दर्स समझा है मुझे जो कुछ भी बताना है ना वो सब क्लियरली बता बताता हूं बॉस आपना अपने पापा ममी के पास वापस घर चले जाओ बॉस किसी गायब हुई लड़की के लिए अपनी जिन्दगी बरबाद मत करो बस इतनी मेरी बात सुनलो मुझे आपकी बहुत चिंता है एक चोटी सी गलती भी जिन्दगी में तकलिफ देती है अब बॉस बॉस यह सब कुछ इनके वज़े से हो रहा है इनके आने से पहले मैं भूल गया था कि मेरी भी कोई लाइफ है बॉस अब बोल्ड ऐसे सौ लोगों के साथ मैं इसी तरह के डील कर सकता हूं समझा अहां बॉस लेकिन हर दिन एक जैसा नहीं होता ना तुम्हारे पास मा पापा और करणों की जायताद है जो तुम्हारा इंतसार कर रहा है घर पर मैं तो वैसे ही आनात हूं मेरे पस खोने के लिए कुछ नहीं है मेरी बात सुनो समझो बॉस सब कुछ भूल जाओ ना बॉस प्लीज मेरी बात मानो ना बॉस कोने बे मैं गयरेज वाला राजा बात कर रहा हूं हम दोनों के छगडी की वजा गयरेज है तो मैं क्या करूं तुम लोग कला जाओ गयरेज हैंड और कर दूंगा अब आगे बढ़ा नहीं चाहिए मुझे क्या मैं कल इंतसार करूंगा अबे तेरी तौप अब आया उंट पहाड के नीचे है अरे बोल बॉस आया दो मिनिट हम चलते लो अरे माझना करूंगा अरे मत्या उलते बड़ा चाहिए पहाँ पहाँ कंडिया दूंगा उलते पहाँ पहाँ अरे नहीं नहीं झालते यहां पर यह सब क्या ड्रामा चल रहा है क्या बे खेले क्या तू नहीं बुलाया ना गैरेज हेंड ओवर करूँगा कहकर अब नाटक मत कर एई शुरू करो क्या हो रे क्या नाटक है यह नाटक समझो या फिल्म समझ लो मुझे उससे कोई फार्क नहीं पड़ता दुमारा अगर गैरेज की तरफ आये ना और मेरे गैरेज पर बुरी नजर डाली तो सब को धवले शोरम के बैरेज में एक सट डाल दूंगा और वो भी ऐसे नहीं हाथ पैर बांद कर डालूंगा भाए यह में गैरेज देने से मना कर रहा है भी फोन दे उसे ठीक है भाए कि देख करना आज तक मैं कुछ लोंगों का इंतजार कर रहा था वो लोग अभी मिल गया है मैं तुझे गैरेज नहीं दे सकता कल के कमिट्मेंट के लिए सो सौरे है अब गैरेज को भूल जा इसे तुने बच्चें का खेल समझ रखा है भे करना करना गौड किसी को काट दू तो सबूत तक नहीं मिलता उसका और तूने तो मुझसे बादा किया था पुलेट क्यों रहा है मैं तेरे टुकडे टुकडे कर दूँगा अगर कोई मेरी बात नह मैं उसे मार डालता हूं तो तू क्या है अगर तो फिर भी मेरे पास आएगा तो मैं अपनी इमोशन को साइड में रखे तेरी पूरी फैमिली को मार डालूंगा वार शुरू होने से पहले तेरे बंदे तेरे कदमों में पड़े होंगे और विदाउट एविडेंस तो हुँडछा हुड़ और प्रीम करुट है प्राभ तो कुछाव है detection हुड़ और प्राबर प्राबर वजय कुछ एक वीं कुछ प्रएदाब खार की ठी वे सांद ए इसा लंच कि équम एक ढख थे एंच कहा लाष Ebola कि.. आखए आखए बड़ बढ़िया, यहाँ अब li सor भाए arbitach हाँ आख देश अब एंदाओं आखए ले को टो चाई वाँ ख पाग जब Kerry हाँ गिरिया इया का मे लुट मनाना हमें हाँ या clone तो गुझ हarry पुझ हाँ पुझ अ शुझ हुए भुझ हुग जुझ हाँ ये जुझ ओफुँँ आफुँँ फट्ण आफुँँ प्दुएंग प्दफ़ रड़ आफ' ओव खर अइ जह मुद मुद को खिăngकी वह थाव के झायों डाड़ी आप फ्री हो क्या हाँ बोलो ना खाना देना पापा को शिक्षा मिली पूजा के घर में त्योहार में नारियल गुज्से में फोड़ कर आंगन में रंगोली बना कर छोटे बच्चे को खेला कर जोर से रोने वाली व्यनकतमा आप इतना क्यू जलती हो अनसुया बहन ए नितिया तुम अंदर जाओ तो दम्यांते ए तुम सब इधर आओ जगड़ा होने के इतने टाइम के बाद भी तुम सब शान्त हो जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं हो मेरे पती सारा हिसाब देख रहे हैं और तुम लोग सिर्फ बैटे-बैटे खाकर मोटे हो रहे हो दम्यां और मेरे पती के कदमों में गिरकर उनसे माफी मांगने के लिए कह समझ का है अगर ऐसा नहीं हुआ तो देख लेना तुम लोग भी जिन्दा नहीं बच पाओगे जाओ जल्दी उसे लेकर आओ धम्यांते जो चाहती हो वही होगा शिवा शिवा अरे कहा हो तुम मैं बहुत डिप्रेशन में हूँ अमरा बोल्ट मरिया मरिया मैं उस कन्ना को नहीं छोड़ूंगा मुझे तुमसे मिल्ला है शिवा सुबाव मिलता हू राजा नहीं थाग्या हूँ ठीक है शिवा ओके शिवा चाहे कुछ भी हो हमारा दोस्ता तुम्हें कुछ पुरा नहीं लग रहा है कियो बहुत जान इतनी प्यारी है कि तुछे यह सच है बॉस मुश्किल में बढ़ा हूँ बॉस लेकिन मैं अपनी लाइफ एंजॉय करना चाहता हूं आपसे मिलने के बाद मेरी लाइफ बदल ग तुने कहा कि तुम मरने को तैयार हो गया अब नहीं उस कन्ना को मैं नहीं छोड़ूँगा मार दूंगा उसे मार दूंगा उसको मार दूंगा कन्ना को बोड़ूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडू क्या बोला क्या बहुत कर रहा है भाइया मर गया मर गया मतलब मुझे कुछ समझ नहीं हा रहा है चल चलिए आसे चलिए यहां ऐसे हैं मेरा बेटा आसर अचलिए कि अधिक उसने कहां था कि उसे को पसंद रहा है थी कुनली से तो इटके भागे नहीं कि इसलिए इनके प्यार को अपना कर मैंने शादी फिक्स की थी मुझे पता नहीं कि इसकी तकलीफ क्या थी तो इसने गुष्टोबार लिया ए बगवान ए बगवान ये क्या हो गया बगवान इश्वा इबगवान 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 शीवा, शीवा, शीवा. शीवा, लगता है吧ने बहुटब लिए. झाल, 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 झाल. यह तुम्हारी कैसी लिलाए भोलेदात? जो लोग अच्छे हैं मासूम है उन्हें तुम इतनी जल्दी बुला लेते हो यह कहां का न्याय है शिवा यह आपने क्या किया यह मराज का यह कैसा धर्म है यह न्याय नहीं न्याय है शिर्वा हुग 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 है इंडो कर दो कर दो िंदू हींदू करो उसरी सर एक्स्क्यूज मी हलो अरे यार चिप बिना पलकों कोई जपका है ये बस पढ़ती ही जा रही है ठीक है देखता हूँ लाइब्रेरी का टाइम तो खत्म हो चुका है तुम्हारा टाइम अभी तख खत्म नहीं हुआ गया इंदू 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 वो तुझसे बात करने की बहुत कोशिश कर रहा था वो बेचारा क्या करें हुआ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो यम्राज का ये कैसा धर्म है ये न्याय नहीं अन्याय है कर दो सकतर कर दो कर दो कर दो शक्तियों मुझे ताकत दो कि मैं तुम जेसा बन चकूँ, शक्तियों मुझे ताकत दो, ताकत दो, मैं तुम जेसा बनना चाता हूँ, मुझे ताकत दो, मुझे अपने शरीन में ले लो, ताकत दो, मुझे ताकत दो, तुम सर्व यापी हो, सर्व ग्यानी हो, मुझे भी वो क्यान चाहिए मुझे अपने शरीर में जना दो ताकत दो मुझे शक्तियों ताकत दो मैं तुम्हारे सामने इंदत मस्तक हूँ मैं तुम्हारा गुलाम हूँ मैं तुम्हारी अराधना करता हूँ मुझे अपने शरण में ले लो मुझे ताकत दो मुझे ताकत दो मुझे ताक मैं तुझसे तीन सवाल पूछूँगा इजद से जवाब देगा तो इंसानियत से सोचूँगा और अगर उल्टे सिधी बात की तो इसी लाइबरेरी में तुझे तफन कर दूगा यह कैसा ग्रंथ है तुझे इसके पर में क्या पता क्या कर रहा है तू आकर यह सब हो क्या र क्या करेगा बोल मार देगा मुझे मारने की हिम्मत है तुझ में MARK तू यहां उनके लिए आया है जो अभी तक यहां पे आते हैं लेकिन तुझे नहीं पता कि जो आते हैं वो मरेंगे सब के सब मरेंगे कोई जिन्दा नहीं बचेगा याद रख कोई जिन्दा नहीं बचेगा अहां बस इतना ही या और भी कुछ है अगर तुझे लगता यह ख डर को सहन करने वाले लोगों मैंसे नहीं हूँ मैं, तेरी मौद हूँ, तेरी हर कोशिश को रोकूँगा, तू कुछ नहीं कर सकता। मौद को रोकने वाला तू होता कोने बे, भगवान है क्या तू? टाइम है, इसलिए मैं तेरे सामने खड़ा हूँ, शायद उस भगवान नहीं मुझे यहाँ पर भेजाओगा, अब बहुत हुआ तेरा, अगर जो पुछा गया है उसका जवाब देगा, तो कम से कम आधे घंटे के लिए तू जिन्दा रह पाएगा, जिन्दगी और मौत यम मैंने तुछे मारा, तुने मुझे मारा, एसोनी को मेरे इलावा कोई भी इंसान नहीं रोख सकता, क्या बोला, कोई नहीं रोख सकता, अगर मैं तुछे मारूँगा, तो भी तेरी लाश के साथ बात करूँगा, आगर, शक्तियों बुच ताकत था, कि मैं तुम जैसे सापन चकूँ, शक्तियों बुचे तुम जैसापन चकोँ, ख्तियों मुझे ताकत था, ताकत था, जात्यों मुझेशं साफन चाहता हो, Messy, देघर, ताकत मुजे ताकत था, तुम सलोगी आपि, सलो गयान हो, psychologists सब्सकारा आए तुकान एक तो लोगों की जान ले रहा है यह चलाट एक और यह सब क्या कर रहा है तो खॉल! अच्छा! अच्छ! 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 तुम मर नहीं सकता! तेरा शीवन काल इतना कमजोर नहीं है! तुम मर नहीं सकता! कि कि अच्छ? अच्छ! कर दो कर दो कर दो statistic हुआ को कर दो कर दो झाली वारी तोड़ एकार बाती है लाइब, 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 लाइब ओंग तुछ नहीं है यहां चाहिए पुझे नहीं तुछ मारोगी इंदू इंदू राजा अभी इससे बात मत करो जहरे पर निशान है चीखने की आवाज बाहर तक सुना ही ते रही है क्या हो रही है इस सब के बारे में मुझे क्लियर ली बता सकती हो अचानक से मुझे रूम में आवाज आई कि वहां जाना है वहां जाना है जब मैंने इसे पूछा तो इस ने मुझे मार कर मेरे चेहरे पर खनोच दिया मैं वो दर सहन नीं कर पाई इसलें चिला दी इतने में तुम आगये इंदू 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 ले च्छोड़ो इंदू काहानी बता रही थी है एंदू अगर तो मज़े वहां लिकर जाएगी इंदू और मैं या ना में तुम्हारा रत्ना तो मुझे पहले से जानती हो जानती हूं राजा मैं भी तुम्हारे कॉलेज में हूं तुमने कॉलेज में जब स्पीश दी थी तब इंदु के साथ तुम्हारी दोस्ती हुई और तुम उसे बाइक से फॉलो करते थे मैं ये भी जानती हूं इंदु के परिवार को श्री लंका जाने का आईडिया बालू ने दिया बालू इंदु का कारण कहीं न कहीं तुम भी हो मैंने उससे कई बार कहा कि बालू अच्छा लड़का नहीं है इंदु को भी पता था कि वह अच्छा लड़का नहीं है लेकिन वह यह बात अपने पैरंस को नहीं बता सकती थी और इसलिए मुझे भी उसके साथ श्री लंका जाना पड़ा तो यह दो साल श्री लंका में थी क्या तुम ब्रीफली मुझे बता सकती हो वहां जाने के बाद इंदु ने हफ्तों तक किसी से बात नहीं की उसके पैरंस ने उसे शादी करने के लिए फोर्स किया उनकी कुंडली नहीं मिली इसलिए इंदु के नाम में उन्होंने थोड़े चेंजिस किये आज क्यारा दिन हो चुके हैं और उसका कोई अतापता नहीं है उसकी जान किसने लिए आप अच्छी तरह से जानते हैं फिर भी आप चुपहें मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा आप कुछ बोल दे क्यों नहीं हर रोज वो बिचारी आपके बढ़से खुमते थी कहती थी पैपा यह कविता सुन्लो पापा वो कविता सुन्लो है बूसकी अधुको भूल गाइं या पर उसादमीपर दया दिखा रहे हैं है === मैं हापकी तर उससे नहीं भूल सकते हैं है इंदू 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 निसे ने हिंदू यह सब यह क्या है किया तुम पागल हो गई हो कैंदू तुम पागल हो इंदू हर हफ़ते आकर तुम्हें साइन करके जाना होगा नमस्ते सर मेरा नाम है राजा मेरे काका की बेटी है ज्यादा बुक्स पढ़ने की वज़े से वो थोड़ा mentally disturbed हो गई है आप बड़ा दिल करके उसे release कर देंगे तो बहुत अच्छा होगा देखो राजा mental condition है उसकी तुम्हें बहुत होश्यार रहना चाहिए अंजी सर देखो उलिस वाला है और कैसे खरूचा है उसने देखो कैसे भूत की तरह से देख रही है अगर दोबारा ऐसा कुछ हुआ तो मैं तुम दोनों को अंदर कर दूँगा थैंक यू हुआ हुआ है दो हुआ है Iu doctor मैं प्रवबार देखो सल्सक्त कर दिया है अ हुआ है अ हुआ है हो जो जो खिन हुआ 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 है कालपनिक कहाने काम, क्रोध और खमंड से घरे हुए इंसानियत की कहानी क्रोध प्राइब और खमंड से घरे वा खमंड से घरे हुआ है पझाँ तार मैप्ड़ har झार डजक जे लुझार मैंत तेंशन और स्ट्रेस की वज़े से ये बेहोश हो गई थी मेंटली शी वेरी गुड चिंता काने की कोई बात नहीं है मैं टेबलेट्स दे देती हूं वो दे दिना अरे डॉक्टर आप इतना सिंपली कैसे कह सकती है एक्चुली ये वो एसी बात है ठीक है तुम बहार इंतशार करो मैं इसे देखती हूं डॉक्टर हां ज़रा खैल रखी है अहां बोलो बेटी तुम्हारा नाम क्या है ये लड़का क्या बखवास कर रहा था तुम्हें देखकर तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगता जब तुम कुछ बताओगे तभी तो पता चलेगा ना कुछ नहीं है डॉक्टर मुझे यहां से चाने तो ऐसी बात नहीं है इंदू अगर मैंने ऐसे ही किसी की बात पर यकीन कर लिया तो मेरा नाम खराब नहीं होगा क्या तुम मुझे क्यू सब्सक्राना है बेटी जरा उपर देखो अहां तुम्हें दो दिन के लिए उब्जविशन में रखना पड़ेगा ऐसा है तो वो ग्रंथ लाकर दो मैं उससे पढ़ना चाहती हूं कौन सा ग्रंथ महातंत्र अब उस बुक में ऐसा तो क्या है तुम्हें क्या लगता है कि त इंजेक्शन इंजेक्शन देखो वैसे चिंता करने की कोई बात नहीं है तुम अच्छे से कोशिश करते रहो इसका कोई रिष्टेदार हो तो उसे कॉल करो उनसे कहो कि यहां आए और इससे लेकर चाहे रत्ना हां पिंदू का संकल जी कहसे हो अंकल जी मैं ठीक हूँ तुम कहां से आरहे हों यहीं से अंकल हौस्पिटल से आ रहो हौं पहुत अच्छी दॉक्टर है वह अंकल आप उस ना क्यों जान्तायों मैं अपनी बेटी को एक बर लेकर वहां गया था यहीं मतलब उस दिन जिस लड़की नी स रहा है किया सच में हमेरी बेठी और मेरे दामाद MOR कुमाड डाला तो आपने केस फाइल नहीं किया क्या अउकल यह तो कंफर्म है किउ से मारा गया लेकिन किसने मारा, क्यों मारा ये नहीं पता आपको किसने बताया अंकल? उस दिन वो लाइबरेरी से घर आई और छे घंटे तक उसने किसी से बात नहीं की उसके बाद उसने मेरी साइकल उठाई और यहां से चली गई उस समय मैं घर पर नहीं था मैं रात भर खेत में ही सोया हुआ था लेकिन उस रात मैंने एक सपना देखा सपना? हाँ, जब मेरी बीवी मरी थी, तब भी मैंने सपने में उसे देखा था इसलिए, इसलिए मुझे पूरा यकीन है अंकल, दीदी का नाम क्या था? महेश्वरी बेटा रंगाराओ जी हाँ, नमस्ते बाव, नमस्ते मेरी बेटी सुबह घर से निकली, वैसे ही इनका बेटा भी गया और अचानक मर गया रंगाराओ जी, क्या मैं आप से कल मिल सकता हूँ? मुझे कुछ बात करनी है आच्छी बात है बेटा ओके, मैं चल दू आइए रंगाराओ जी, रंगाराओ जी हाँ, आ रहो हूँ बेटा, आ रहो आ रहो नमस्ते अंकल नमस्ते बेटा मैं जहाँ देख रहू हूँ, वहाँ पर सिर्फ बुक्स नजर आ रही है आपके बेटे को बुक्स बहुत पसंद थी? हाँ बेटा, 12th डिग्री बी-टेक स्टुडेंट्स के जो डाउट्स होते थे, वो क्लियर किया करता था, जरा इसे पढ़ो. सर, आपके बेटे के कोई फ्रेंड्स थें क्या? एक दोस्त था उसका, वो अक्सर यहाँ हमारे घर पे आता रहता था, पर मेरे बेटे के मरने के एक हफते पहले ही, उसने आना बंद कर दिया था. उसका नाम आपको पता है क्या सर? हम उसे कोटी कहा करते थे, उसका पूरा नाम कोटेश्वर राव है बेटा. वैसे बेटा, मेरी बात का बुरा मत मानना, तुम ये सारी चीजें किसलिए लेकर जा रहा हो? यही सिच्वेशन मैं भी फेस कर रहा हूं सर, क्योंकि मेरी होने वाली बीवी अपने जान की जंग लड़ रही है. कोटी? कोटी? कोटी नहीं, कोटेश्वर रहा है, मेरा बेटा है, अभी वो यहां पर नहीं है, आजाओ. यह देखो, कोटी नागराज को जानता था, तो हम उसके बरे में जानने आए हैं, नागराज मतलब रोल गूर्ड नागराज कहा है, हाँ, वही वही, यहां से सीधा जाकर लेफ्ट लोगे ना, तो वहां पर मिल जाएगा, ओके सर, थैंक्यू सर, चलता है सर, नमस्ते, चलि नागराज, रोल कुल नागराज, बुलो क्या का मैं, वो देवरापल्ली एरिया में जो लाइबरेरी है, उसके बरे में जानने आए हैं, आचा, उस लाइबरेरी का उनने रगूपार्ण, अच्छे से जानता हूं रिष्टेदार है मेरा क्या हम अभी उनसे मिल सकते हैं यह नहीं हो सकता मैं इसे बहुत बार कॉल किया लेकिन वह गया है इसे लिए कॉल करना छोड़ दिया में प्लीज थोड़ा अगर इतनी सी मदद कर दोगे तो बहुत अच्छा होगा अरे यार क् सब्सक्राइब करें उसका दोस्त है ना मेरे अंकल ही है अच्छे फ्रेंट से अगर तुम उन्हें मिलोगे ना अलमस्त रगवपती से मिलने जैसा है हां सर चलिए ना चलता है उन्हें फोन करके मुझे पूछना पड़ेगा अगर वो फ्री होंगे तो हम जा सकते है अंकल ह है मैं ठीक हूं आप ठीक हो ना क्या मैं आज से मिलने आ सकता हूं ठीक है अंकल वो क्या है ना वो कल सुबह साड़े कहरा बचे फ्री होंगे कल मिलते हैं उन्हें से ओक्योगे ओक्योगे थैंक्यों सो मुझ प्रदर है और Nagraj बहुत दिनों बाद आज दिखाए दिए वो ग्याएन उंकल दोनों साइट पर बाट काम चल रहे हैं कहीं पर जाने का वक्त ही मिलने हम ठीक है यह कौन है यह राजय क्पिर enfari यह ना उसके बार में कुछ पता नहीं है माफे चाहतो आप लोग जा सकते हैं क्या हूँ आप मुझे नहीं पता चलो निकलो यहां से यह क्या है नागराजु मैं तुम्हें जानता पहचानता हूं तो तुम किसी को भी लेकर आगे जो फाल्तू सवाल पूछ रहें यह बात बलाए था था ना उनसे हमने लाइब्रेयरी में काम भी की ऐह ना है मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता चलो निकलो ने यह चलुट अँज़ो प्टो तेरा एकलोधा दोस्त था बहुत होश्यार था हमेशा लाइब्रेरी में ही रहता था लाइब्रेरी की तमाम किताबें वह पढ़ा करता था और उसमें से अच्छी बातों को अपने दिमाग में नोट कर लिया करता था पर उसकी एक बुराईए थे वह बहुत बड़ा नास्ति इससे कुछ नहीं हो पाएगा चलो यहां से चलो अरे रुक जाओ जी बहुत मैंने से तुम यहां इतनी दूर आये हो मुझसे मिले बगर चले जाओगे देखा तुमने स्वामी जी बिना बताये ही जान गए कि हम कितनी मुश्किल में हैं ए पागल इनके नस्दीक जाना ही मुसीबत का संकेत है जब तक तुम जैसे लोग अंधिविश्वास पर भरुसा करोगे तब तक ये लोग जिन्दा रहेंगे तुम घलत बोल रहे हो जी मैं कड़ी योग की साधना करके मंत्र का उचारण करके मंत्र तंत्र की विद्या को दिल से सीख कर हमारे पास जो भी मदद मांगने आता है हम निस्वार्थ उनकी मदद करते हैं ऐसे बहुत सारे लोग हैं दुनिया में जैसे तुम सोच रहे हो ज तुम इतने बड़े हो गए कि नसीब बदल दोगे ब्रह्मा का लिखा हुआ नसीब बदलने का कोई रास्ता होता तो सब लोग अपना नसीब बदल लेते हैं चलाओ विश्वार्थ तुम्हारे नाम पर ग्रहनला क्या है आपसे तुम्हारा नाम होगा श्री विशेस्वरा आपका अशिर्वात स्वामी प्रढाम स्वामी निकाले से रगु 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 या करें तुम्हारे रगु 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 चले हां से तुम्हार दूंगा तुछे काने कानो तुम्हार चाहिए तुम्हे कानो स्वामी स्वामी तुझे लगा मेरे पिता की फोटो रखके पूजा करेगा तो मैं तुझे छोड़ दूगा पता है विस्वा तेरे उस दोस ने जिसने मेरे काम की बेज़ती की मेरी बेज़ती की और मेरी मेरी मेहनत को बर्बाद किया उसको और उसके पूरे खानदान को मैं बर्बाद कर दूँगा सब को नेस तो नाबूत कर दूँगा वो मेरे पास सर्फ तेरी वज़े से आया था चुप चाप उसका एडर्स दे दे और यहां से चला जाया उसे माफ कर दीजे स्वामी उसके बदले मुझे सजा दे दीजे अगर तुझे नहीं बता है तो ठीक यहीं होगा तुझे पता है न, मैं उसे मारने वाला हूँ उसका कोई भी नहीं है स्वामी वो है और उसकी लैबरेरी है वहां पर आने वाले सभी लोगों को वो अपना फैमिली मेंबर समझता है वह बहुत अच्छा है स्वामी उसे माफ कर दूँ स्वामी इतना काफी है विश्वा स्वामी जी के मिलने के तीन दिन बाद ही रख्वती की मौत हो गई मैं चाह कर भी अपने दोस्त की मदद नहीं कर पाया सब कुछ दो दिन में ही हो गया सबको लगा यह कॉर्परेटर का काम है लाइब्रेरी के लिए उसने उसकी जान ली होगी केस भी फाइल हुआ था पर एविडेंस के अभाव में केस क्लोस कर दिया गया फिर लाइब्रेरी स्वामी चलाने लगे जो लोग वहां पढ़ने के लिए आते वो उन्हें मार देते और उससे वो खुश होते इसका कन्ना के साथ क्या संबंद है वो लाइब्रेरी हथिया ना चाहता था क्या तुम दोबारा उस साथू से कभी मिले कुछ हफ्तों से मैं घर में ही निजर बंद हूँ लाइब्रेरी बंद हो चुकी है इसके अलावा मुझे कुछ नहीं पता हाल ही में उसने मेरे साले को ही मार दिया है हलो हाँ डॉक्टर राजा अगर दो दिनों तक इसमें कोई सुधार नहीं आया तो इसे बचापारा बहुत मुश्किल हो जाएगा हमें इसका दिमा को उस बुग से डाइवर्ट करना होगा अगर हम वो बुग इसे दे भी दे तो क्या होगा क्या उससे इसकी तब्यत ठीक ह हो जाएगी नहीं डॉक्टर अगर यह उसे पढ़ेगी तो दूसरे दीन ही मर जाएगी वाट क्या राजा मैं इतना सीरिस्ली सवाल पूछ लिए और तुम ऐसे जवाब दे रहे हो कि आखिर तुम्हारे साथ हुआ क्या है इंदू बताओ मुझे मैं हर पल्बस तुम्हारी बारे में सोचता हूं उस किताब को भूल चाओ हमारे प्यार के लिए सिर्फ चाहर दिन के लिए मैंने अपनी जान भी दाओं पर लगा दी है मुझे तुम्हारी जरुदत है मुझे छोड़के मच्चाओ मैं तुम्हे ऐसी हालत में नहीं देख सकता है इंदू तुम सुन रही होना इंदू राजा प्लीज कंट्रोल आओ प्लीज प्लीज राजा प्लीज मेरी बास सुनो राजा प्लीज डॉक्टर डॉक्टर मुझे हिंदू की जरुदत है उसे प्लीज बचा लीजे नहीं हूँ पुछे आपको क्या पूछ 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 नहीं पहले आप जन्रेलिजम में थी अभी आप आध्यात्मिक रास्ते पर जा रही हैं आपके इस वक्त तो ऐसा कुछ नहीं कुछ नहीं सो高िष प्लीज और ढाज़र की बारे ह्याली में जोभी बाते सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है वह हुँर जित भी इस अवाध हवास्जा बन चुका है योट में सब चीज बहुत जाणा फैल चुकी है क्या हिए सारी चीजी स जरूरत होती है शायद इनकी भी हो किसी नखिसी तरीके से तो होगी डॉक्टर उस लड़की का एड्रस पता है राचा आर यू क्रेजी इसका एड्रस लेकर क्या करोगे अभी आमें इसके चिंता कनी चाहिए नहीं डॉक्टर कुछ काम तलबार से नहीं कलम से होते हैं अभी अभी आज़ा रही है इंदू को यह बचा सकती है इंदू के जिने का यही एक रास्ता है डॉक्टर मैं चलता हो डॉक्टर राजा मेरी बास सनो राजा प्लीज ट्राइट उंडिस्टेंड कौन हो सराप मुझे मनोग ना मैडम से मिला था वेट कीजी मैं मैं बदा कर आती ह मैं साब मैं साब मैं साब आप से मिलने कोई राजा आया है भीजू उसे हुम मैंम नमस्ते है मैडम मुझे आप से बात करनी है मैडम राजा मैडम पहले उस ग्रंट को लेकर आओ अगर हालत ज्यादा खराब होई तो ये मंत्र बोल देना सब ठीक हो जाएगा ख्यूहर ओके मादम थनक्यो मैडम थे l suic शोरे जाएगा झाल झाल सर्वमंगल मांगल्य, शिवे सरवार्थ साधेके, शरण्ये त्रयम्वके कावरे, नारा यणी नमोस्तुते, झाल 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 इंदुमति नाम की लड़की मौत से लड़ रही है। हाँ मैडम, मैं इसे लिए ये सब कर रहा हूँ, उसे किसी भी तरह बचाना है मुझे। बचाते हैं, इन्हें भी बचाते हैं। ये गरंद किस बारे में है मैडम, इसे पढ़ने के बाद इंसान क्यों मर रहे हैं। मैं तो कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ। थोड़े समय के लिए रुको, तुम्हारे सवाल का जवाब मिल जाएगा। जरा वो पत्र मुझे दिना बिटी। इसके ऊपर ही साधू ने ये गरंथ लिखा है। मांत्रिक और तांत्रिक विद्या लेने वाले लोग ही इस गरंथ को लिख सकते हैं। इन पत्तों का इस गरंथ से क्या लेना देना। इसे कई भागों में बताया जाता है। पुराने पंडितों ने जो मदरई के वारियर्स थे। उन्होंने इस जातक की रचना की। जिसमें इस धर्ती पर पैदा हुए सारे लोग थे। जितने लोग मरेंगे ये गरंथ उतना शक्तिशाली होता जाएगा। तब से उसकी पढ़ाई बदल गई। और उसकी जो शक्ति थे वो बहुत ज्यादा बढ़ गई। आश्चरी की बात ये है कि इस गरंथ को हर कोई नहीं पढ़ सकता। लेकिन जो लोग नुमरालीजी के हिसाब से अपना नाम बदलते हैं क्योंकि उनकी हालत ठीक नहीं है तो ये गरंथ वही लोग पढ़ सकते हैं। इस गरंथ को इसी तरह बनाया गया है कि कोई और न पढ़ सके। तुमने जिस लड़की के बारे में बोला वो उसी हालत में है। तुम्हारा जो संदे है वो मैं बताता हूँ। आखिर वो स्वामी कैसे मरेगा। साधू ने रघुपती की आत्मा को वशीकरण करके इस गरंथ को लिखा ताकि उन सब का नाम इसमें आ जाए। जो लोग भी इसे पढ़ते हैं उनका नाम वो हो जाता है। वो नाम क्रॉस में आकर फिर हरा हो जाता है। और पढ़ने वाला अंजाने में आखरी नाम पर साइन करके वहां से चला जाता है। यह सब कैसे खतम होगा गुरू जी। मूल नक्षत्र में पैदा हुए लोग ही इसका अंत कर सकते हैं। जब बहते हुए पानी में आग लग जाएगी और सूर्य बीच में आ जाएगा और पंच भूत कबजे में आकर सुनामी जैसे आत्माओं का ग्रूप जब जागेगा तब इसका अंत किया जा सकता है। दो दिन बाद ये शुब दिन आने वाला है। अगर उस दिन हमने इसका अंत किया तो सारी आत्माओं मुक्त होकर चली जाएंगी। देर मत करो। राजा, तुम लोग यहां से चले जाओं। वो समय शुरू हो गया है। थोड़ी देर में यहां पर बरबाती होगी। जाओ, जाओ। राजा। कि झाओ। में जाओ टूरू जाओ। झाँ झाँ जाँ झाँ प्लाज में रिखना अर रहता हुआ हा कि बढ दो अ हुआ हुआ अ रहता हुआ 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 है यह पंद्रा दिन मेरे लिए नर्क से कम नहीं थे तुझे क्या लगता है कि कन्ना की नजरों से बचना इतना असान है कन्ना तेरे साथ बात करने का यह सही समय नहीं मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फसक्या हूँ प्लीज जाने दे मुझे अबे तुझे क्या लगता है कि मैं तरी कहानी में फस जाओंगा इन हाथों कि रेखाओं से लेकर शरीर के हर एक नस में दिमाग में टार्गेट फिक्स किया है अब तु मरने वाला है और मैं तुझे मारने वाला हूं आज के दिन जब मैं तुझे इन हाथों से मारूंगा तब मेरी बेटी की आत्मा को शांती मिलेगी मर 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 तुने मेरी बेटी को मारा मर चोड़ो इसे क्यों भे सिर्फ इसके लिए ना गराज देकर तुने वापस ले लिया मेरी बेटी को इसके लिए मारा अब तु देख मैं क्या करता हूं मैं इसे तेरी आँखों के सामने मारूंगा करना क्या बोला मैंने तेरी बेटी को मारा मुझे उसको मार कर क्या मिलेगा सोचने वाली बात है ना मुझे पता भी नहीं कि तेरी बेटी कैसी दिखती है क्या बोला तू मेरी बेटी को नहीं जानता बिना जाने उसे लाइबरेरी से लेकर गया था एक अन्ना थोड़ा सही दिमाग रख कर सोच जब वो बेहोश हुई थी मैंने उसकी मदद की थी तुम लोग मानो या ना मानो लेकिन यही सच है तेरी कहानी तो सूपर हिट है लेकिन तू पूरी तरह से फ्लॉप है कि अग्य और जाए इन्हें जमीन के अंदर जिन्दा कार दो कि अग्यू प्लॉप है जोड़ो पुझे राजा लेजली से राजा नहीं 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 पुझे राजा आया peligत राज़ो आधगे राजा। अजयरकी है एक वाहाँ ऑ्जौर लिए बढ़कर पाराओ से जब अपाराओ को और गुड़ुिया का एक हुड़ु़ु़ु़ु़ु बढ़कर पार गुड़ु़ु़ुशबु़ु़ु़ुबु़ु़ुआ जो चलो कि या बोल रहा तूँ उसने मारा तुझे एए नारी घुमा कि या बोल रहा तुमा कि या रहा तुमा रहा तुमा कि या प्रादि तुम जैसा सोच रहे हो ये उतना आसान नहीं है इस गरंथ को जलाते समय जब सूरी किर्णे आग की लप्टों में पड़ेंगी तब ही एक विशेश मुहूरत में ही इस गरंथ को हवनकुंड में डालना होगा पर उसी समय आसपास भैंकर उपद्रो होगा जो विक्राल रूप लेकर तुम्हें विचलित करेगा हो सकता है कि तुम उससे डर जाओ पर साहस मत खोना आओ ठीक उस समय तुम्हारा शत्रू भी तुम्हारा मित्र बन जाएगा और प्रकृती भी तुम्हारा साथ देगी मंत्र और तंत्र भले ही तुम ना जानते हो पर मेरे बतायानुसार अगर तुमने किया तो जीत तुम्हारी होगी पर मुश्किले भी आएंगी तुम्हार पर मेरे कहारी हो तुम्हार दुम्हार तुम्हार पर यह मुश्वार हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ तुम लोग मानो या ना मानो लेकिन यही सच है हुआ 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 तक हुआ हुआ यजँ झाल प्रुट! कोHigh हाँ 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 यह है है यह interpreting है यह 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 है हाह! हाह! वाइ अपोलीोडिक याइचा अफ़िआ champion रए हाइ सेंदीन हाँ झाले भ्लॉत के रहते हैं जाँ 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 एक प्टू नहाए, कि झाल, ट एक राफ। एक हाए, यहाए, एक हाए जड़ करों जड़ एक अश्मार करों अश्मार के शार्ड़ में और आब वाए प्रॉपनार के वा वे उल झाल वाए, प्रॉपनार के लुझ है आप अफू सिर्ग जँर से मिन ईजबाई और दोड़। ऐसे दोड़ लड़ आपि दोड़ेश लोगहारा उन्हीं के एक पहल कुछ भी तरहे दकाई। राजा ने तुम्हारे लिए जो कुछ भी किया। रावन के जंग के राम की याद दिलाए, मुझे आगे कुछ भी नहीं बोलना चाहिए, इसके पहले तुम्हारे लाइफ में क्या हुआ, इसके बारे में मैं बिल्कुल भी नहीं जानती हूँ, मेरे अंकल की कुर्बानी का मतलब तब होगा जब तुम दोनों एक हो जाओगे, उनका अशिर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ होगा, अब से तुम दोनों अपनी जीवन को अच्छी तरह जीओ और हमेशा खुश रहो, आपने जो मदद की है ना, वो शब्दों में बयानी की जा सकती, आपके अंकल की कुर्बानी हमें अपने जिंदेगी में कभी भूल न अच्छा, तुम मुझे छोड़ करकी लिए क्यों चली गई थी, जानती हो तुम्हारे इंतसार में चार दिन गेट पर ही खड़ा था, तुमने बालू को क्यों मारा, उसने मुझसे माफी माँगी थी, उसे मारने के लिए, मुझे इतनी बड़ी सजा दे दी, और तुम्हार मारने के लिए, सौरी, मुझे उस वक्त वैसा लगा था, शायद मैं तुम्हें परिशान कर रही थी, इसलिए मेरे साथ ऐसा हुआ